Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Mafia Trends IPO का हम लोग आज के इस वीडियो में इस आईपीओ का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। इसकी डेट क्या है, प्राइस क्या है, जीएमपी क्या है, अप्लाई करना चाहिए, अवॉइड करें, इन सभी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस करेंगे इस आईपीओ के बारे में। और गाइस, ये जो आईपीओ है ये एक एसएमई आईपीओ, मतलब small and medium enterprises IPO, जो कि मेन आईपीओ बहुत ही छोटी आईपीओ होती है। और इसकी जो लॉट साइज होता है मिनिमम थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज होती है, अमाउंट एक से डेढ़ लाख रुपए तक का पे करना होता है। तो हम लोग आज के इस वीडियो में इसी आईपीओ को यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये जो आईपीओ है ये आज ओपन, मतलब बाईस सितंबर को ओपन हो रही है और सत्ताईस को ये क्लोज हो जाएगी। और ये जो है सो दो हज़ार सत्रह में इनकॉर्पोरेट किया गया था। mafia trends limited जो है ये बिजनेस करती है अपने मेंस फैशंस का, जो कि अपैरल्स इंक्लूड है, जैसे jeans, T shirt, shirts, chinos और फॉर्मल ट्राउजर्स, फॉर्मल शर्ट्स वगैरह का जो है यहाँ पे मेन फैशंस में जो है सो मार्केट और सेल करने का बिजनेस में जो है इंगेज है mafia trends. और माफिया जो है एक फैशन ब्रांड भी है जो कि प्रोवाइड करता है अफोर्डेबल आउटफिट्स को प्रीमियम में जो है सो प्रीमियम में जो है सो अफोर्डेबल आउटफिट्स को जो है सो प्रोवाइड करती है, जो कि कंपनी का जो बिजनेस है ये बेस्ड है प्राइमरी कॉन्सेप्ट पे, जो कि वैल्यू रिटेलिंग का इनका प्राइमरी कॉन्सेप्ट है उस पर बेस्ड है, जो कि फॉलोइंग विच द कंपनी का जो एम है, जो कि एम है जो यहाँ पे लेटेस्ट फैशन ट्रेंड्स जो है अपैरल और नॉन अपैरल में मेंस के लिए उसको प्रोवाइड करना यहाँ उसका एम है। और यहाँ पे जो कि यहाँ पे जो है या यूथ एंड यंग जनरेशन का डिमांड के अकॉर्डिंग ही जो है इसको फोकस किया जा रहा है, इस कंपनी फोकस कर रही है। इसका जो रेवेन्यू था, total revenue F Y twenty one में अराउंड फोर करोड़ के अराउंड था। और अप्रैल फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन से जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक का जो यहाँ पे रेवेन्यू था सिक्स पॉइंट टू करोड़ का था। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू जो है अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट हुआ है। अब यहाँ पे कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट मूवर एडवांटेज है टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज़ में। और इसका जो expanding aspiring class, middle class customer group का जो यहाँ कंपनी जो है सो यहाँ पे टारगेट है, तो मतलब कि यहाँ पे कंपनी उसे एक्सपैंड करना चाह रही है, एस्पायरिंग क्लास है, फिर मिडिल क्लास कस्टमर की जो ग्रुप है, अभी देखा जाए तो इंडिया में मैक्सिमम मिडिल क्लास कस्टमर ही है, मिडिल क्लास ही है, जिसकी वजह से यहाँ पे जैसे मिडिल क्लास में ज़्यादा फोकस किया जा रहा टारगेट है। तो ये एक अच्छी बात है कंपनी के लिए। और यहाँ पे लीज रेंटल है, यहाँ पे मतलब कॉम्पिटिटिव लीज रेंटल है कंपनी का। और इसकी जो प्रोक्योरमेंट नेटवर्क जो है स्ट्रॉन्ग और डाइवर्सिफाइड है। सप्लाई चेन मैनेजमेंट भी बहुत ही एफिशिएंट है। यहाँ पे इनके प्रोडक्ट्स का जैसे वैल्यू एडिशन भी किया गया है। और आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम्स प्रोसेसेस जैसे बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और वन स्टॉप शॉप है जो कि एक मतलब कि product large variety of products देती है, जो कि यहाँ पे स्टोर कॉन्सेप्ट क्लासिफिकेशंस को अडॉप्ट करके और कस्टमाइज्ड की है लोकल पॉपुलेस के अकॉर्डिंग। तो ये एक बहुत मतलब कि वन स्टॉप शॉप भी है ये mafia trends. इसके साथ यहाँ पे फिनेंशियल्स की हम लोग बात करेंगे तो फिनेंशियल्स जो है यहाँ पे इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस मतलब F Y twenty F Y nineteen से यहाँ पे जो है एसेट्स में टेन करोड़ था, लेकिन उसके बाद जो है यहाँ पे टेन करोड़ का ही यहाँ पे थोड़ा सा ट्वेंटी वन में गिरावट आया था एसेट्स में because of Covid pandemic के कारण जो इसमें एसेट्स में गिरावट आई थी, लेकिन वापस से फिर से रिकवर करती हुई नजर आई है। रेवेन्यू भी ट्वेल्व पॉइंट एट करोड़ का था नाइनटीन में, लेकिन उसके बाद देख सकते हैं ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा गिरावट आई रेवेन्यू में, और ट्वेंटी में तो बहुत ही ज़्यादा जो है सो ख़राब रेवेन्यू किया था फोर करोड़ का, लेकिन उसके बाद वापस से कंपनी रिकवर करती हुई नजर आई और सेवन करोड़ का रेवेन्यू है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है ट्वेंटी टू लैक्स का था, उसके बाद ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा गिरावट है, लेकिन वापस से रिकवर की है ट्वेंटी सेवन लैक्स का, और फिर ट्वेंटी टू में एटी वन लैक्स का प्रॉफिट किया हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कंपनी का रेवेन्यू थोड़ा सा यहाँ पे डाउन हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट तो ग्रोथ हो रही है, लेकिन रेवेन्यू थोड़ा सा डाउन करती हुई नजर आई, थोड़ा सा निगेटिव मुझे लग रही है कोविड बस। बट ये जो गिरावट आई ओनली फॉर ओनली आया है यहाँ पे पैंडेमिक की वजह से। नेटवर्थ यहाँ पे टू पॉइंट जीरो टू करोड़ का था नाइनटीन में, ट्वेंटी में भी उतना ही हुआ, उसके बाद फिर इंक्रीज करती गई, यहाँ पे नेटवर्थ इंक्रीज करती हुई गई और ट्वेंटी टू में थ्री पॉइंट फोर करोड़ का नेटवर्थ हुआ। रिजर्व्स एंड सरप्लस जो है वन पॉइंट थ्री करोड़ का था, जो कि यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं। यहाँ पे नेट रिजर्व्स एंड सरप्लस है लगातार इंक्रीज करी है। एक बहुत ही अच्छी पॉइंट कह सकते हैं, बहुत अच्छा पॉइंट है कंपनी के लिए, यहाँ पे रिजर्व्स एंड सरप्लस को इंक्रीज कर रही है। और यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है इस आईपीओ को लाने का, तो यहाँ पे कंपनी जो है सो फंड वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए फंडिंग चाहती है और स्टॉक एक्सचेंज से जो एडवांटेज मिलती है उसको अचीव करना चाहती है, इसके लिए कंपनी आईपीओ ला रही है। तो इस आईपीओ को मैं अगर देखें डिटेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे बाईस सितंबर को ओपन हो रहा है आज के दिन और सत्ताईस को क्लोज हो रही है। टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू, अट्ठाईस रुपये का पर शेयर की प्राइस है, फोर थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज, जैसा मैंने वीडियो को स्टार्टिंग में कहा था कि S M E I P तो मिनिमम थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज होगी। इशू साइज थ्री पॉइंट सिक्स करोड़ का है, जो कि फ्रेश इशू की जा रही है, B S E S M E में लिस्टेड हो रही है। ये जो आईपीओ होती है, S M E I P O जो होती है, ये N S E S M E या तो B S E S M E में लिस्टेड होती है, तो ये B S E S M E में लिस्टेड हो रही है। अलॉटमेंट डेट जो है तीस सितंबर का रखा गया, तीन अक्टूबर को यहाँ पे रिफंड्स इनिशिएट किए जाएंगे शेयर्स DEMAT Account में, चार सितंबर को क्रेडिट होंगे और छः सितंबर को लिस्टिंग डेट रखा गया। अमाउंट जो है एक लाख बारह हज़ार रुपये रिटेल के द्वारा मैक्सिमम पे करना होगा। प्री इशू शेयर होल्डिंग जो है eighty seven point four two percent का और पोस्ट इशू भी अनाउंस नहीं की गई है। और mafia trends limited जो है इसका रिव्यू मैं करता हूँ, बताता हूँ। तो यहाँ पे mafia trends limited जो है ये मतलब कि हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रेगमेंट सेगमेंटेड में ऑपरेट होता है और इसका जो एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिला है इसका पोस्ट की है, जो कि सुपर प्रॉफिट भी हुआ है एफ ट्वेंटी टू में, लेकिन यहाँ पे window pre issue pre I P O year का जो है यहाँ पे थोड़ा सा एक मतलब कि विंडो ड्रेसिंग हो रहा है, जो कि अब प्राइस को लिए जो थोड़ा एक मतलब कह सकते हैं कि थोड़ा सा कंसर्न हो रही है, जो कि यहाँ पे इस इस इशू प्राइस के बेसिस पे जो है ये मतलब कि डेटा जो है प्री बोनस कैपिटल बेस पे बोनस पे जो है सो डेटा दे रहा है और जो कि यहाँ पे आई वॉश परहैप्स कर रहा है। और इसके बाद जो है यहाँ पे इस सच बम्पर अर्निंग जो आया है इसके कारण जो है इसका प्राइस जो है इंडिकेट कर रहा है एक फुल्ली प्राइस्ड इशू का, जो कि एक small equity base post IPO indicates जो कि लंबे समय तक का टाइम ले सकता है इसका माइग्रेशन होने में, और इसीलिए इसको स्किप करने में कोई भी मतलब हार्म नहीं है। तो अब हम लोग जो है इसमें जो है सो अप्लाई करना चाहते हैं फिर तो गाइस अगर आपके पास फंड्स है, कैपिटल है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको इग्नोर कीजिए। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.